जय हिंद साथियों, जैसा कि आप लोग को थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि मैं आज आरपीएफ एंड rpsf का जो भी है, इन दोनों में डिफरेंस है, बेसिक चीज़ उसके बारे में मैं चर्चा करने वाला हूँ। उससे पहले मैं बता दूँ कि जो भी सीरियस स्टूडेंट हैं मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, स्टडी मटेरियल चाहिए, नोटिफिकेशन किसी चीज़ का चाहिए, आरपीएफ का वैकेंसी आने से लेकर पूरा वैकेंसी क्लियर होने तक मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दिया है और इंस्टाग्राम पे अगर भी फॉलो करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप हमको साथ जुड़ सकते हैं डायरेक्टली। मेन मुद्दा है RPF एंड rpsf का जो डिफरेंट है, मैं बेसिक चीज़ मैं बता देता हूँ क्या-क्या डिफरेंस है। तो इसमें एज में कोई डिफरेंस नहीं है, जितना एज आरपीएफ में चाहिए उतना एज rpsf में भी चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिके-, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में भी कोई डिफरेंस नहीं है, जितना आरपीएफ में चाहिए उतना rpsf में भी है। जॉब प्रोफाइल में बहुत डिफरेंट देखने को मिलता है और आप लोग को पहले ही क्लियर हो जाना चाहिए जब फॉर्म फिलअप करना है उसी टाइम। rpsf का फॉर्म ओनली एफ ग्रुप में निकलता है, उसी टाइम में आप लोग का क्लियर कर लेना है कि मैं rpsf में जाऊं या आरपीएफ में। उसके बाद जब आप लोग का ज्वाइनिंग होगा तो आरपीएफ में तो आप एक पर्टिकुलर जोन में चला जाइएगा और उस जोन में जितने डिवीज़न रहेंगे उस डिवीज़न में आप लोग का ही मूवमेंट होगा। कहने का मतलब कि एक डिवीज़न में आप गए, उसी डिवीज़न में जितना थाने हैं उसके अंतर्गत काम करना है। लेकिन यहाँ पे rpsf में ऐसा नहीं है, 14 बटालियन लगभग है और वो बटालियन पूरा ऑल इंडिया में मूवमेंट करता है। एक बार कहीं चला गया है तो वहाँ पे छ-, छः महीना रहना है, उसके बाद वहाँ से कहाँ फिर जाएगा वो उसका कोई ठिकाना नहीं है। फिर अगला छः महीना मान के चलिए कि 6 मंथ जम्मू कश्मीर में रहा तो अगला 6 मंथ तमिलनाडु में भी रह सकता है, फिर अगला 6 मंथ महाराष्ट्र में भी रह सकता है, फिर अगला 6 मंथ असम में भी रह सकता है। तो इसका ऑल इंडिया में हर एक छः माह, छः महीना में वो मूवमेंट होते रहता है। लेकिन आरपीएफ में ऐसा नहीं है। तो इसी के आधार पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ये फैमिली लाइफ किसमें बेटर है। अगर फैमिली रखना चाहते हैं तो आरपीएफ बढ़िया है, साथ में अपना फैमिली के रा-, रख सकते हैं। लेकिन rpsf में आप कहाँ कहाँ फैमिली को लेकर ढोइएगा तो ये तो आप पे निर्भर करता है कौन सा बढ़िया होगा फैमिली लाइफ, आरपीएफ या rpsf। मैं आप ही लोग पे बात ये छोड़ दे रहा हूँ।
नेक्स्ट है सैलरी। तो सैलरी इसमें rpsf का ज़्यादा है, इसलिए ज़्यादा है कि उन लोगों का जो आउटी होता है हर एक छः महीना में वो कहीं जाते हैं तो पर मंथ उन लोग का मिनिमम बारह से पंद्रह हज़ार रुपया बन जाता है, जो कि टीए बोलता है। तो आरपीएफ में इतना नहीं बनता है, आरपीएफ में टीए इनसे ज़्यादा बनता है rpsf में। और हर एक महीना बारह से पंद्रह हज़ार रुपया उन लोग का टीए अलग से बन जाता है। तो ये सब मिला के उन लोग का पेमेंट कांस्टेबल है तो साठ हज़ार रुपया मिनिमम बन जाता है। तो सैलरी के बारे में भी आप जान गए, सैलरी rpsf, rpsf में ज़्यादा है आरपीएफ के तुलना में। तो ये तो हो गई सैलरी की बात। अब आता है प्रमोशन। तो प्रमोशन के लिए आपको rpsf बहुत फास्टिंग रोल निभाता है। rpsf में प्रमोशन बहुत जल्दी होता है, आरपीएफ में थोड़ा उससे लेट होता है। मान के चलिए कि 2019 में जो वैकेंसी आया था तो इनमें से सबसे पहले जो कांस्टेबल से इंस्पेक्टर बनेंगे वो rpsf से बन के जाएँगे। तो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा कि rpsf में प्रमोशन फास्टिंग है। बात आता है छुट्टी को, तो थोड़ा बहुत छुट्टी भी आपको ज़्यादा मिलता है आपको rpsf में, तो बाजी मार देता है यहाँ पे rpsf में, क्योंकि उन लोगों का ज़्यादा मूवमेंट होता है। इस वजह से उन लोगों का जब घर जाना और जब घर जाना रहता है तो उन लोगों को थोड़ा प्राथमिकता ज़्यादा दिया जाता है, इसलिए उन लोगों का छुट्टी ज़्यादा मिल जाता है। और जो भी थोड़ा बहुत छूट गया होगा बात तो मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में बताने का कोशिश करूँगा। I hope इतना आप लोग समझ पाए होंगे जो भी बेसिक चीज़ें था। और एक बात और मैं बता देता हूँ कि आरपीएफ में अगर होम जोन में आप लोग का ज्वाइन कर लिए हैं तो बढ़िया है। मान के चलिए आप मुंबई के हैं और मुंबई जोन में ही मिल गया तो, तो बढ़िया है। आप मुंबई के आप रहने वाले हैं, आपको मिल गया साउथ में, तो वहाँ तो आने जाने में बहुत सारा प्रॉब्लम क्रिएट होगा। तो उसके लिए रेल आपको जब अपना होम जोन में आना है तो मिनिमम दस साल आप वहाँ पे जॉब होना होगा। दस साल के बाद अपना होम ट्रांसफ़र के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे।
तो ये भी बात आप लोग का क्लियर हो गया होगा। क्या अब अपना होम जोन में आना है तो 10 से लेकर 12 साल के बीच में आप अप्लाई कर सकते हैं कि हाँ हमको अपना होम जोन में जाना है। तो ये सब भी बात थोड़ा थोड़ा मैंने बताने का कोशिश किया हूँ। आई होप आप लोग को ये सब वीडियो जितना मैं इस वीडियो में बताया हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो मैं किस पे लाऊँ आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और मेरा वो जितना भी अकाउंट्स मैंने बताया है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरे लिंक के द्वारा जुड़ सकते हैं। और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं बार बार बोल रहा हूँ, मेरा एक हज़ार सब्सक्राइबर होने वाला है, तो आप लोग मेरा हिस्सा बनिए एक हज़ार में। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you for watching video.